मॉस्को की एक अदालत ने रूस के विपक्षी नेता एलेक्सी नवलनी को उनके ऊपर हुए नर्व एजेंट हमले का जर्मनी में उपचार कराने के दौरान जमानत की शर्तों के उल्लंघन का दोषी करार देते हुए ढाई वर्ष से ज़्यादा की कैद की सजा सुनाई है। अदालत के इस फैसले के विरोध में मॉस्को और सेंट पीटर्सबर्ग में विरोध प्रदर्शन हुए। राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के कटु आलोचक नवलनी ने अदालती कार्रवाई को देश के लाखों लोगों के डराने का मिथ्या प्रयास बताया है। फैसला सुनाए जाने के बाद प्रदर्शनकारी मध्य मॉस्को के कई इलाकों में और सेंट पीटर्सबर्ग के मुख्य स्थान में इकट्ठा हो गए। इस पर अमेरिका के विदेश मंत्री टोनी ब्लिंकन ने अदालत के आदेश के बाद कहा, हम नवलनी को तत्काल और बिना किसी शर्त के रिहा करने की रूसी सरकार से अपनी मांग को दोहराते हैं। साथ ही हाल के समय शांतिपूर्ण तरीके से इकट्ठा होने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे अधिकारों का इस्तेमाल कर रहे लोगों को हिरासत से रिहा करने की मांग कर रहे हैं।